और राजधानी रांची से सटे Mandar में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को बड़ी सफलता हाथ लगी है। यहाँ डोडा लदे एक ट्रक को पुलिस ने पकड़ा है और एक बड़ी कार्रवाई हम इसे कह सकते हैं NCB की। NCB ने ट्रक को Mandar थाने में लाकर खाली कराया है, जिसमें पूरे ट्रक में डोडा भरकर ले जाया जा रहा था, जिसकी गिनती और वजन फिलहाल कराई जा रही है। ये एक बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है NCB की ओर से। फिलहाल ट्रक के खलासी और ड्राइवर को गिरफ्तार कर पुलिस पूछताछ कर रही है और पुलिस ये जानकारी तलाशने में जुटी है कि आखिर ये जो डोडा है वो कहां ले जाया जा रहा था। तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने बड़ी कार्रवाई की है। राजधानी रांची से सटे Mandar में कार्रवाई करते हुए एक डोडा लदे ट्रक को पुलिस ने जब्त किया है और NCB प्रमुखता से इसमें कार्रवाई कर रही है। Mandar थाने में इसे खाली कराया जा रहा है, जिसकी गिनती और वजन की जा रही है। बड़े पैमाने पर डोडा की जो तस्करी है वो की जा रही थी। तस्वीरों में आप देख करके समझ सकते हैं, बड़े-बड़े बोरे के पैकेट हैं और ये पूरे ट्रक में भरे गए थे। तो ये कितनी बड़ी सफलता है, इन तस्वीरों को देखकर आप समझ सकते हैं। और राजधानी रांची से सटे Mandar में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को बड़ी सफलता हाथ लगी है। यहाँ डोडा लदे एक ट्रक को पुलिस ने पकड़ा है और एक बड़ी कार्रवाई हम इसे कह सकते हैं NCB की। NCB ने ट्रक को Mandar थाने में लाकर खाली कराया है, जिसमें पूरे ट्रक में डोडा भरकर ले जाया जा रहा था, जिसकी गिनती और वजन फिलहाल कराई जा रही है। ये एक बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है NCB की ओर से। फिलहाल ट्रक के खलासी और ड्राइवर को गिरफ्तार कर पुलिस पूछताछ कर रही है और पुलिस ये जानकारी तलाशने में जुटी है कि आखिर ये जो डोडा है वो कहां ले जाया जा रहा था। तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने बड़ी कार्रवाई की है। राजधानी रांची से सटे Mandar में कार्रवाई करते हुए एक डोडा लदे ट्रक को पुलिस ने जब्त किया है और NCB प्रमुखता से इसमें कार्रवाई कर रही है। Mandar थाने में इसे खाली कराया जा रहा है, जिसकी गिनती और वजन की जा रही है। बड़े पैमाने पर डोडा की जो तस्करी है वो की जा रही थी। तस्वीरों में आप देख करके समझ सकते हैं, बड़े-बड़े बोरे के पैकेट हैं और ये पूरे ट्रक में भरे गए थे। तो ये कितनी बड़ी सफलता है, इन तस्वीरों को देखकर आप समझ सकते हैं। और राजधानी रांची से सटे Mandar में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो को बड़ी सफलता हाथ लगी है। यहाँ डोडा लदे एक ट्रक को पुलिस ने पकड़ा है और एक बड़ी कार्रवाई हम इसे कह सकते हैं NCB की। NCB ने ट्रक को Mandar थाने में लाकर खाली कराया है, जिसमें पूरे ट्रक में डोडा भरकर ले जाया जा रहा था, जिसकी गिनती और वजन फिलहाल कराई जा रही है। ये एक बड़ी उपलब्धि मानी जा रही है NCB की ओर से। फिलहाल ट्रक के खलासी और ड्राइवर को गिरफ्तार कर पुलिस पूछताछ कर रही है और पुलिस ये जानकारी तलाशने में जुटी है कि आखिर ये जो डोडा है वो कहां ले जाया जा रहा था।
तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने बड़ी कार्रवाई की है। राजधानी रांची से सटे Mandar में कार्रवाई करते हुए एक डोडा लदे ट्रक को पुलिस ने जब्त किया है और NCB प्रमुखता से इसमें कार्रवाई कर रही है। Mandar थाने में इसे खाली कराया जा रहा है, जिसकी गिनती और वजन की जा रही है। बड़े पैमाने पर डोडा की जो तस्करी है वो की जा रही थी। तस्वीरों में आप देख करके समझ सकते हैं, बड़े-बड़े बोरे के पैकेट हैं और ये पूरे ट्रक में भरे गए थे। तो ये कितनी बड़ी सफलता है, इन तस्वीरों को देखकर आप समझ सकते हैं।